नमस्कार, आप देख रहे हैं india tv, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। क्रूज ड्रग्स केस में पिछले एक हफ्ते से दाढ़ी वाला शख्स चर्चा में है। नवाब मलिक बार बार इस दाढ़ी वाले शख्स का नाम ले रहे हैं, उससे समीर वानखेड़े के कनेक्शन को जोड़ रहे हैं। दाढ़ी वाले शख्स को ड्रग्स पार्टी का आयोजक भी बता रहे हैं। india tv संवाददाता अतुल भाटिया ने उस दाढ़ी वाले शख्स यानी कि kashif khan को ढूंढ निकाला। kashif khan ने कहा कि वो समीर वानखेड़े को दूर दूर तक नहीं जानते, कभी उनसे मुलाकात नहीं हुई, यहां तक कि बात तक नहीं हुई। kashif khan ने कहा कि वो खुद क्रूज पर टिकट लेकर गए थे, उनके पास टिकट की रसीदें हैं। ऐसे में पार्टी का आयोजक होने की बात गलत है।
kashif khan जी हमारे साथ हैं, वीडियो कॉल मैंने उनको किया है। और kashif khan जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका india tv में। kashif khan जी, सबसे अहम बात यहाँ पर जिस तरीके से आज नवाब मलिक जो कि मंत्री हैं महाराष्ट्र सरकार में, उन्होंने आपके ऊपर गंभीर आरोप लगाए हैं। उनका कहना है कि आप क्रूज पार्टी पे थे, आप ड्रग्स पार्टी करते हैं, रेप पार्टी करते हैं, पोर्नोग्राफी करते हैं।
बिल्कुल गलत कह रहे हैं सर वो। I do not know वो क्यों कह रहे हैं ऐसा। ना मैं उनसे जानता हूँ, ना मैं पहचानता हूँ, ना वो मुझे जानते, ना वो मुझे पहचानते। जो भी उन्हें कोई भी इंफॉर्मेशन जो दे रहा है वो बहुत ही गलत दे रहा है। मैं दूर दूर तक ऐसे कोई organising of any such kind of acts और events, I am not there.
तो क्या आप उस दिन क्रूज पर थे जिस दिन aryan khan क्रूज पर गया था और बाकायदा ncb ने वहां पर रेड की थी?
मैं वो क्रूज पे गया था, मुझे कहा गया था कि क्रूज लीगल है, everything is sorted, everything is clear, इसलिए क्रूज सेल की थी और मैं क्रूज पे था because of that. मैंने भी सोचा कि अगर everything is right, that is the reason the cruise is sailing and that is the reason we were on board on the cruise.
आप कितने लोग क्रूज पर गए थे और क्या आपने क्रूज पर जाने की टिकट ली थी?
जी, मैंने मेरे खुद की टिकट खरीदी है, मेरे उसके रिसीट और इनवॉइसेस हैं। मैंने जितना भी वहाँ फूड, खाना पीना, पानी खरीदा है उसके भी मेरे पास इनवॉइसेस, रिसीट्स हैं कि जो भी कह रहे हैं ये गलत कह रहे हैं। और मैं उस क्रूज पे एक कस्टमर, एक क्लाइंट की तरह था, जैसे दूसरे लोग भी थे।
कि एक लड़की भी आपके साथ क्रूज पर दिख रही है जो कि वीडियो में दिख रहा है, खुद नवाब मलिक इस बात को बोले हैं। वो बोल रहे हैं वो दाढ़ी वाला कौन है, वो समीर वानखेड़े का दोस्त है।
जी देखिए, दाढ़ी वाला कौन है मुझे तो पता नहीं, बहुत सारे दाढ़ी वाले लोग हैं आजकल, दाढ़ी बहुत लोग बनाते हैं, रखते हैं। और अगर वो कोई ग्रुप वीडियो दिखा रहे हैं तो मुझे नहीं पता वो किस वीडियो है, कै का वीडियो है। अगर मेरी प्राइवेसी का मेरे वीडियो है तो that is my privacy infringement, that is not fair. और अगर समीर वानखेड़े का जहां तक उनका कहना है, मैं तो उनको दूर दूर तक नहीं जानता हूँ, दूर दूर तक पहचानता हूँ नहीं, ना कभी बात किया है, ना फोन किया है, ना कभी कुछ उनके साथ वार्तालाप भी की है।
एक लड़की भी आपके साथ क्रूज पर दिख रही है जो कि आपके साथ डांस कर रही है। तो कई गंभीर आरोप जो है वो नवाब मलिक लगा रहे हैं।
लड़की या लड़का अगर कोई भी मेरे साथ, हमारे साथ अगर डांस करे तो क्या कोई गलत बात है? आप पार्टी में जाते हो, आप कोई जश्न करते हो, कोई सेलिब्रेशन में जाते हो कि आप कोई नाचते नहीं है, डांस नहीं करते? कोई लॉ है कि हम डांस नहीं कर पाते या नहीं करना चाहिए?
जी, अगर मैं डांस किया और अगर वो वीडियो आपके पास है तो मैं हूँ उस वीडियो में, मैं डांस किया हूँ उस वीडियो में।
तो आप कितने लोग क्रूज पर गए थे उस दिन?
मुझे नहीं पता सर, क्रूज पे बहुत सारे लोग थे। The number मेरे ख्याल से क्रूज वाले ही बोल सकते हैं या जो ऑर्गेनाइजर्स थे वो ही आपको कह सकते हैं।
अच्छा, aryan khan क्या आपको वहां पर मिले थे क्रूज के ऊपर?
नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं उनको जानता नहीं, ना मैं उनको पहचानता हूँ, मैं दूर दूर तक उनको भी नहीं जानता,
आप समीर वानखेड़े को भी नहीं जानते हैं?
बिल्कुल नहीं जानता, जिंदगी में नहीं जानता, ना जाना हूँ।
तो नवाब मलिक आपके ऊपर क्यों आरोप लगा रहे हैं, यही मेरा सवाल है। आपको ना समीर वानखेड़े जानते हैं, ना आप aryan khan को जानते हो, आप उस दिन क्रूज पार्टी में थे, लेकिन आपके ऊपर ही आरोप क्यों दाढ़ी वाला बार बार कह रहे हो?
मेरे ख्याल से उनको कुछ मिसकम्युनिकेशन या मिसअंडरस्टैंडिंग हुई होगी, उनके इन्फॉर्मेंट्स ने कुछ गलत या मिसकैलकुलेटेड इंफॉर्मेशन शेयर की होगी, क्योंकि मैं तो ना ये तीनों शख्स को मैं दूर दूर तक नहीं जानता।
तो क्या जो नवाब मलिक ने आपके ऊपर आरोप लगाए हैं, कोई आप लीगल एक्शन लेंगे उनके खिलाफ?
नहीं, बिल्कुल नहीं लूंगा। वो बहुत पावरफुल, बहुत रिस्पेक्टेड, बहुत ही जानी मानी पॉलिटिशियन, मिनिस्टर हैं स्टेट के। I don't want to waste my time and my energy in this negative. I would rather put my time and energy in some positive work. This is a miscommunication, misunderstanding and misinformation. There is nothing to it. I have all the proofs of everything that I'm talking to you. You can check up with anybody, any authority.
Kashif Khan ji, अभी आप कहां पर हैं?
मैं अभी अपने ऑफिस के उधर ही हूँ।
ऑफिस कहां पे है आपका काशिफ जी?
आप बोलिए, जहाँ मेरे ऑफिस ऑल ओवर इंडिया है,
नहीं, अभी मैं यही पूछना चाह रहा हूं काशिफ जी, अभी आप कहां पे हैं? अभी आप कहां पे हैं?
मुंबई में हूँ
अच्छा, मुंबई में है। तो जो आपके ऊपर आरोप लगे हैं, आप उन सभी आरोपों को नकारते हैं एक सिरे से?
जी। Okay, thank you so much. I have given you a lot of time. There are a lot of other people have to talk as well. आपके पूरे questions हो गए?
जी, बहुत बहुत धन्यवाद काशिफ जी।
Thank you. Bye bye. Best of luck.
तो एक kashif khan थे जिनसे हमने एक्सक्लूसिव बात की है और इनका कहना है कि वो जो है वो उस दिन क्रूज के ऊपर थे, लेकिन जिस तरीके से आरोप नवाब मलिक ने उनके ऊपर लगाए हैं वो पूरे तरीके से गलत हैं। Atul Bhatia, India TV, Mumbai.
Cruise drugs case में दाढ़ी वाले की मिस्ट्री पर kashif khan ने सफाई दे दी, लेकिन नवाब मलिक के अटैक जारी है। नवाब मलिक ने kashif khan को समीर वानखेड़े का दोस्त बताया, तो वहीं समीर वानखेड़े ने कहा है कि kashif khan उनका दोस्त नहीं है।
जो आयोजन थे उसमें एक आयोजन उसकी तरफ से भी, kashif khan की तरफ से भी किया गया था। उसने सारे इनविटेशन सोशल मीडिया पे डाले थे और उस दिन वो व्यक्ति क्रूज पर संडे के दिन 6:23 का एक वीडियो जो उन्हीं के साइड से मैंने निकाला है, अपनी माशूका के साथ डांस करता हुआ नजर आ रहा है। मैंने उस दिन सवाल पूछा था, वानखेड़े साहब ये दाढ़ी वाला कौन है? इस दाढ़ी वाले को आपने क्यों नहीं पूछा? इसकी गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई? ये दाढ़ी वाला फैशन के नाम पे देश दुनिया में पोर्नोग्राफी का धंधा करता है, ड्रग का धंधा करता है, सेक्स रैकेट चलाता है और समीर वानखेड़े जी के उनसे अच्छे संबंध हैं। एक अधिकारी ने मुझे कहा कि कई बार हमने इनके ऊपर छापेमारी करने की कोशिश की, लेकिन समीर वानखेड़े ने kashif khan पर कार्रवाई करने से लगातार हमें रोकने का काम किया। 3 दिन पहले मैंने सवाल उठाए थे, ईमानदार अफसर kashif khan को क्यों नहीं गिरफ्तार कर रहा है? क्या उसकी गिरफ्तारी से इनके राज खुलने वाले हैं? हमें लगता है इतना दलदल है इसमें कि जितनी खोज की जा रही है उतने सारे मामले सामने आते जा रहे हैं।
kashif khan को आप जानते हैं कि ऐसे आरोप आपके ऊपर लगे हैं कि kashif khan आपके संबंध है इसलिए उनको छोड़ा गया है क्रूज पर से?
Just one minute, just one minute. हाँ बोलिए।
kashif khan को आप जानते हैं क्या? आप पे आरोप लगाया महाराष्ट्र के मंत्री ने कि आप उनको जानते हैं और
बिल्कुल बिल्कुल झूठ, absolutely lie and I can not comment, sorry, thank you very much.
ऐसे बोल रहे कि वो थे ड्रग्स क्रूज पार्टी में और आपने छोड़ दिया।
उनको जानबूझ के छोड़ा गया।
Law will take its own course.
Sameer Wankhede से नवाब मलिक की लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। नवाब मलिक ने आज फिर कहा, पिक्चर अभी बाकी है।
कल मैंने एक ट्वीट किया था, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। 2 तारीख के रोज, 3 तारीख के रोज जो व्यक्ति aryan khan को घसीटते हुए ncb के कार्यालय में ले जा रहा था, वो व्यक्ति लॉकअप में है, सलाखों के पीछे है। जो व्यक्ति aryan khan को और उनके साथियों को जमानत ना मिले इसके लिए पूरी ताकत झोंक रहा था, कल वो कोर्ट में दस्तक दे रहा था कि जो जांच मुंबई पुलिस ने शुरू की है उस जांच को <clears throat> CBI या NIA के हवाले की जाए। आज मैंने एक खत लिखा है फिर दोबारा डीजी एनसीबी को कि आप सीवीसी की गाइडलाइन के तहत ये 26 मामलों को बंद ना करें, 26 मामलों की जांच कराएं। आपकी जिम्मेदारी है कि आप गुनहगारों को सज़ा दें, पकड़ें, लेकिन बेगुनाह अगर कोई जेल के पीछे सैकड़ों की तादाद में है तो उसकी जांच होनी चाहिए। और जिन लोगों ने फर्जीवाड़ा करके बेगुनाहों को जेल में डाला है उन्हें भी दंडित किया जाए। फ्लेचर पटेल फ्रॉड है, आर्मी का कवच पहनकर मोटरसाइकिल पे आर्मी लिखा है। फ्लेचर पटेल के संबंध समीर वानखेड़े से लगभग 11-12 साल पुराने हैं। एक आदिल उस्मानी नाम का भी व्यक्ति है जो कई मामलों में हैबिचुअल पंच है, जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करता है। ये कस्टम में थे जब से इनके रिश्ते हैं। और आदिल उस्मानी बहुत सारे केसेस में क्यों पंच बना हुआ है, ये भी सवाल है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।